The Moonstone by Wilkie Collins summary and themes. हम ऑलरेडी इसके करेक्टर्स, इसका इंट्रोडक्शन, टाइटल सिग्निफिकेंस अपने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Welcome back to my YouTube channel world literature. आज हम the moonstone by Wilkie Collins की जो नॉवल की समरी है इसको डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले डिटेल समरी इसकी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इस नॉवल में इतना ज़्यादा क्लाइमेट है, साथ ही साथ इतना ज़्यादा इसमें हिडन चीज़ें हैं कि स्टोरी जब हम लोग रीड करते हैं ना इस नावल की, जैसे जैसे हम रीड करते हैं हमारी जो क्यूरियोसिटी है वो इंक्रीज़ होती जाती है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक डिटेक्टिव नावल है, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इसकी समरी को डिस्कस करेंगे, उसके बाद इसके थीम्स को डिस्कस करेंगे। समरी डिस्कस करते हैं। करेक्टर्स हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे, लेकिन हम रिमाइंड कर लेते हैं एक दोबारा उनको। कर्नल हर्नकैस्टल है पहला करेक्टर इसमें, राचेल का करेक्टर है, रोसाना स्पेयरमैन का करेक्टर है, मेड सर्वेंट है, उसके बाद मदर है जिस राचेल की, गॉडफ्रे एबलवाइट है, फ्रैंकलिन ब्लेक है एंड मिस्टर कैंडी है। ये कुछ करेक्टर्स हैं जो कि हमारी समरी में आएंगे, इसलिए हमने इनको एक बार रिमाइंड कर लिया। स्टोरी ऐसे स्टार्ट होती है इस नॉवल की कि जो कर्नल हर्नकैस्टल है वो एक अनप्लेजेंट फॉर्मर सोल्जर होता है। अब वो ये क्या करता है कि ये इंडिया से moonstone जो है वो ले आता है। मीन्स कि ये एज अ थीफ इसमें हमें दिखाया गया है कि वहाँ से ये चोरी करके इंडिया से जो एक डायमंड लाइक moonstone है उसको ले आता है। अपनी फैमिली के साथ इसकी अच्छे ताल्लुकात नहीं होते, इस वजह से ये अपने घर को छोड़ जाता है और घर को छोड़ने के साथ साथ ही moonstone को भी अपनी नाइस राचेल के लिए, इसकी जो भतीजी है उसके लिए छोड़ जाता है, उसके एज अ बर्थडे गिफ्ट। अब जब बर्थडे गिफ्ट के तौर पर उसके लिए छोड़ जाता है तो मीन्स कि ये अपनी नाइस जो है इसकी राचेल उसको एक्सपोज कर देता है उन हेरिडिटरी गार्डियंस के जो कि moonstone के हैं। जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया था कि जो moonstone है ये हिंदुइज्म में एक बहुत ही कीमती चीज़ है और इसको चंद्रा गोड के नाम से रेफ़र किया जाता है और हिंदुइज्म में। इसी तरह इन गार्डियंस के हवाले कर दिया जाता है कि मीन्स के अब जो गार्डियंस हैं वो राचेल के पीछे हैं इस moonstone को वापस लेने के लिए। अब राचेल जो है इस स्टोन को पहनती है अपने बर्थडे पार्टी वाले दिन, लेकिन उसी रात वो जो ये मून ये स्टोन है ये गायब हो जाता है। गायब कैसे हो जाता है? मीन्स कि चोरी हो जाता है। अब वो चोरी कौन करता है? इसी बात की जो पूरी इन्वेस्टिगेशन है वो इस नावल में चलती है कि ये किसके पास है, कैसे गया, हुआ क्या। इसी स्टोन को पूरे नावल में ढूंढा जाता है। अब नेक्स्ट स्टोरी में ये होता है कि सबसे पहले जो शक है वो तीन इंडियन जगलर्स होते हैं उनके पास जाते हैं जो कि राचेल के घर के पास रहते हैं। अब वो कौन कौन है उसमें सबसे पहले रोसाना स्पेयरमैन है, उसके बाद मेड सर्वेंट है और उसके बाद मेड सर्वेंट जो है वो खुद उसके बाद जो है ना जब उस पर शक किया जाता है तो वो क्विक सैंड में जाकर जो है ना खुद को ख़त्म कर लेती है। क्विक सैंड होता है कि जिसके अंदर कोई चला जाए तो वापस नहीं उसमें से निकला जाता। राचेल पे भी शक किया जाता है कि शायद इसने वो स्टोन इसको इतना ही पसंद आ गया था कि इसने खुद रख लिया और अब ये वापस नहीं कर रही है। यहाँ तक क्लियर। अब स्टोरी में यहाँ तक तो सिर्फ अभी सब पे शक किया जा रहा है कि स्टोन इसके पास है, स्टोन उसके पास है। अब राचेल जो है वो अपने कज़न फ्रैंकलिन ब्लेक के साथ काफ़ी ज़्यादा उस पर फ्यूरियस होती है और इसके बाद एक डिटेक्टिव आता है जो कि सर जीन कफ होता है स्कॉटलैंड यार्ड से। ये काफ़ी ट्राई करता है कि उस स्टोन को जो ढूंढने की कोशिश है वो की जाए, बट काफ़ी ज़्यादा उसने अटैम्प्ट्स करता है लेकिन सारी उसकी अटैम्प्ट जो है वो फेल होती हैं उसको सर्च करने में। अब जो पार्टी है, बर्थडे पार्टी, वो ख़त्म हो जाती है एक अनसॉल्व मिस्ट्री के साथ ही। अनसॉल्व मिस्ट्री ये है कि स्टोन किसके पास है और कैसे गया, किसने चुराया है वो स्टोन। अब होता है कि कि मैं ये भी ख्याल किया जाता है कि लेटर ईयर्स में कि डायमंड जो है वो लंदन बैंक में चला गया है। लंदन बैंक जो कि लोगों को लोन देता है और किसी मनी लैंडर्स ने एज आ उसने अपने पास रख लिया है कि मुझे स्टोन अपने पास रख लिया और उसके बदले उसने किसी को पैसे दिए हैं और वो स्टोन उसको तभी वापस करेगा जब वो उसके कोई मनी लैंडर के पैसे उसको वापस मिलेंगे। तो ये भी सोचा जाता है नॉवल में, स्टोरी में। अब होता क्या है कि इंडियन जो जगलर्स थे, रोसाना, मेड सर्वेंट, ये सब अभी वहीं पे हैं और ये सब लोग किस चीज़ का वेट करें कि स्टोन को अभी ऑब्जर्व करें कि स्टोन मिला या नहीं, किसके पास है, क्योंकि इंडियन इंडिया के जो उनकी एक डायमंड था स्टोन, उनके लिए एक बहुत कीमती चीज़ थी, इसलिए वो इंडिया उसको वापस लेके जाना चाहते थे, जो कि लंदन गलती से आ चुका था, गलती से नहीं मतलब चोरी से आ चुका था, जो कि कर्नल हैंड कैस्टल जो है वो लेके आए थे लंदन। उसके बाद राचेल को दिखाया जाता है। राचेल काफ़ी ज़्यादा ग्रीफ में चली जाती है, बहुत ज़्यादा गमज़दा होती है क्योंकि इसकी मदर की भी डेथ हो चुकी होती है और स्टोन भी नहीं मिल रहा होता, और काफ़ी ज़्यादा इसकी आइसोलेशन जो है वो भी इंक्रीज़ हो जाती है। गॉडफ्रे जो भी, ये भी इसका कज़न होता है, इसके साथ पहले उसका मैरिज प्रपोजल ये एक्सेप्ट करती है, फिर उसके बाद उसको रिजेक्ट कर देती है। और ये भी उस रात जिस दिन बर्थडे पार्टी थी वहाँ होता है, इसकी बर्थडे पार्टी में राचेल की। फ्रैंकलिन ब्लेक जो है अब वो छुट्टियों से वापस आता है और इस मिस्ट्री को सॉल्व करने की कोशिश करता है। मिस्ट्री कौन सी है? मिस्ट्री डायमंड को ढूंढने की है, जो स्टोन गुमा है उसको ढूंढने की। अब जो रोसाना स्पेयरमैन है वो फ्रैंकलिन ब्लेक से जो है वो लव करती है और इस वजह से नोटिस करती है उसका बिहेवियर सारा कुछ, और उसको एविडेंस मिलता है कि फ्रैंकलिन ब्लेक के जो नाइट क्लोथ है उनके ऊपर ना पेंट के स्टेन होते हैं और उसको पता चल जाता है कि जो डायमंड है वो इसी ने छुपाया है, जो स्टोन है वो इसी ने चुराया है। ये खुद को मार लेती है और उसके बाद जब ये खुद का मर्डर कर लेती है उसके बाद ये एक डर्टी स्टेन यानी कि स्मेयर्ड गाउन वहाँ पे छोड़ देती है और साथ एक लेटर होता है जो कि होता है फ्रैंकलिन ब्लेक के लिए, लेकिन फ्रैंकलिन ब्लेक उस लेटर को देखने से पहले ही जो है वो वहाँ से वो ट्रैवलिंग के लिए चला जाता है और उसको देख नहीं सकता और उसको मिलता नहीं है। और इसी बात का जो राचेल को ये सारे एविडेंस मिल जाते हैं और वो फ्रैंकलिन ब्लेक पे शक करती है और उसके साथ आर्ग्यूमेंट्स भी करती है कि तुमने ही ये लिया है जो स्टोन है, मगर फ्रैंकलिन जो है वो अगेन जो है वो वापस अपनी ट्रैवलिंग पे चला जाता है और वहाँ पे जाके एक फ्रेंडशिप कर लेता है मिस्टर कैंडी की असिस्टेंट से। उसके बाद मिस्टर कैंडी यहाँ पे ये भी रिवील होता है ड्यूरिंग दिस कि जब वहाँ पे ये इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, ट्रैवल दूर जाके कर रहा है, जब साथ साथ फ्रैंकलिन इन्वेस्टिगेशन इस बात की भी कर रहा है कि किसने वो डायमंड लिया, स्टोन लिया, तो इसको वहाँ पे पता चलता है कि मिस्टर कैंडी ने उस रात, बर्थडे की रात, इसको एक मेडिसिन दी थी और इस मेडिसिन की वजह से ये अपने सेंसेस में नहीं था और उसने मेडिसिन इस वजह से दी थी कि फ्रैंकलिन ने इसकी मेडिसिन का मजाक एक दफ़ा उड़ाया था, तो इसने उसको ऐसी मेडिसिन दे दी जिसकी वजह से ये इन, इसको एनग्जाइटी हुई और साथ ही साथ जो ये अपने सेंसेस में नहीं था। और इसने क्या किया, ये राचेल के रूम में जाता है, वहाँ से स्टोन को उठाता है और जब वह वापस आ स्टोन को उठा लेता है वहाँ से, क्योंकि वो एक एनग्जाइटी में भी होता है, साथ ही साथ राचेल की भी उसको टेंशन होती है, तो उन सब नारकोटिक सिचुएशंस में वो इसको उठा लेता है। मगर अब इसे ये याद नहीं है फ्रैंकलिन को कि इसने जो स्टोन उठाया था वहाँ से रूम से, उसके बाद वो स्टोन गया कहाँ, मीन कि वो लंदन बैंक में किस तरह से आया, क्योंकि इस टाइम पे जो वो स्टोन था वो लंदन बैंक में है। और वो अब ये मिस्ट्री अब ये सॉल्व करने वाली एक नई मिस्ट्री आ गई। पहले तो डायमंड नहीं मिल रहा था, स्टोन जो कि अब डायमंड का पता चल गया है कि किसने लिया था, मीन्स के फ्रैंकलिन ने ही उठाया था उस रूम से, मगर अब वो लंदन बैंक में क्या कर रहा है, अब ये एक मिस्ट्री है, इसको सॉल्व करने के लिए ये लोग जाते हैं। फ्रैंकलिन जो है एक क्लेममेंट का पीछा करता है। क्लेम क्लेमेंट वो होता है जो कि कोई चीज़ जिसका क्लेम करे, यानी ऐसा पर्सन जो कि क्लेम करे किसी चीज़ का, मीन्स के कहे कि ये मेरी चीज़ है भाई, वो किसी चीज़ को ऑन करे, ऐसे पर्सन का। अभी जब वहाँ जाते हैं ना तो अंडर वाटर इसकी डेथ हुई होती है और जो स्टोन है वो भी वहाँ से जा चुका होता है। अब जो डेड मैन होता है वो एक्चुअली में गॉडफ्रे एबल वाइट होता है। गॉडफ्रे एबल वाइट मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि जो कि राचेल का कज़न है, साथ ही साथ उसने उसको प्रपोज भी किया था, उसने पहले एक्सेप्ट किया और देन उसको रिजेक्ट कर दिया था। ये वही है जिसकी अब ये डेड बॉडी है, क्लेमेंट एज आ जिसने अपना जो सारी शक्ल थी, अपना लुक था, वो चेंज किया हुआ था। अब जो एक्चुअली गॉडफ्रे ने कोई ट्रस्ट फंड्स का क्राइम किया था, उसकी वजह से इसने भला क्या किया कि इसको उसने बैंक में रखवाया था और पैसे लिए थे। अब ये मिस्ट्री आगे और थोड़ी सी सोल्व होती है स्टोरी में। अब होता ये है कि जो ब्लेक है उसने अपनी ड्रग स्टेट में, मीन्स कि जब उसको वो मेडिसिन दी थी, जब मैं मिस्टर उसको मेडिसिन किसने दी थी? मिस्टर कैंडी ने। मिस्टर कैंडी ने जब उसको वो मेडिसिन दी थी ना, तो वो एक ड्रग स्टेट में था फ्रैंकलिन ब्लेक। अब वो क्या करता है कि जब वो रूम से बाहर निकल रहा था उस रात, बर्थडे की रात, तो एबल वाइट के साथ इसका टकराव होता है और एबल वाइट जो एबल वाइट को राचेल जो है, राचेल का स्टोन जो है वो दे देता है ब्लेक। ब्लेक इस वजह से उसको स्टोन देता है कि ये बर्थडे से पहले जो है वो राचेल ने बैंक से निकलवाया था पहनने के लिए, तो इसको दोबारा वहीं बैंक में रख दो ताकि ये सेव रहेगा, क्योंकि एबल वाइट के फादर का एक बैंक है उसमें, इस वजह से ये बैंक में पहुंचा है। मगर एबल वाइट ने क्या किया, उसने जो पैसे कर्ज देना था उसके लिए उसने मनी उसकी लोन लिया और उसके बदले उसने बैंक में वो रखवा दिया। लेकिन जब वो दोबारा वापस आ रहा था एबल वाइट, तो वो ऑलरेडी जो है वो बिक चुका था जो स्टोन था, और ऑनर को मिलने की बजाय। उसके बाद होता यह है कि जो मिस्ट्री इस तरह से ये जो है वो सोल्व हो जाती है कि किस तरह से वो ये जो डायमंड स्टोन है वो बैंक में गया था। राचेल और फ्रैंकलिन के एंड पे नॉवल में शादी हो जाती है और यहाँ पे ये मिस्ट्री भी सॉल्व हो जाती है। उसके बाद मिस्टर मर्थवेट एक जो कि एडवेंचरर हैं, उन्होंने अपने मोनोलॉग में बताया है कि moonstone जो है वो अपनी असल प्लेस में चला जाता है, मीन्स कि इंडिया चला जाता है जहाँ उसे होना चाहिए। मीन्स के जो एक स्टैचू है गॉड का उसके फोरहेड पे इंडिया में है, इंडिया में जो गॉड है उसके फोरहेड पे वो लगा हुआ था डायमंड, तो वो वहाँ पे वापस चला जाता है और इस तरह से ये नॉवल जो है इसकी स्टोरी ख़त्म हो जाती है। इसमें थीम्स क्या नज़र आते हैं हमें स्टोरी में? सबसे पहले जब इसकी समरी हम लोग पढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग नॉवल है। आप पर्सनली इसकी समरी पढ़ेंगे आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा कि किस तरह से एक पूरा डिटेक्टिव नॉवल लगता है, कि यानी कि उसमें पूरे एलिमेंट्स हैं कि हमें क्यूरियोसिटी होती है। अच्छा, पहले मिस्ट्री सॉल्व हुई, अब पता चल जाता है कि डायमंड यहाँ है, लेकिन सेकंड मिस्ट्री निकल आती है कि किस तरह से वो डायमंड जो है वो बैंक में पहुंचा। पूरी एक मिस्ट्री को सॉल्व करते हैं और उसके साथ ये नॉवल एंड हो जाता है। थीम इसमें है intrusion of imperialism on everyday English life, कि जैसे कि इंडिया की, मुझे इस डायमंड को सुनकर मुझे कोहिनूर की हमेशा याद आती है, जैसे कि इंडिया से लेके गया ले जाया गया था कि इंडिया के जितने भी ट्रेजर्स थे कॉलोनियलिज्म के दौरान वो सारे जो है वो ब्रिटिशर्स ले गए थे। और इसी तरह इस डायमंड के साथ, स्टोन के साथ भी यही हुआ कि एक english मैन जो आया और उसको चुरा के ले गया वहाँ पे।
सेकंड इसमें हमें थीम नज़र आता है memory and the past. Memory and the past की जो अगर बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो फ्रैंकलिन ब्लेक है, जिसको बड़ी मुश्किल से उसकी मेमोरी वापस आई थी कि उसने डायमंड के साथ किया क्या था, जो स्टोन था उसके साथ। तो यहाँ तक हमारी स्टोरी क्लियर होती है, लेक्चर भी ख़त्म होता है। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.